इस प्लान में यह दोनों टॉयलेट सही जोन में आने पर भी गलत हो गया। ये आ गए मित्र नामक देवता के पास, इन्हें होना चाहिए था असुर एवं शोष नामक देवता के पास। नमस्कार, वेलकम, बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं वास्तु गुरु आचार्य सूरज शास्त्री और आप देख रहे हैं गुरु आश्रम। आज के अंक में हम जानेंगे इक्यासी पद वास्तु के अनुसार, अर्थात वास्तु के इक्यासी पद के अनुसार आप अपने फ्लैट्स, अपने घर, अपने आवास या आप जहां भी रहते हैं उनका वास्तु किस प्रकार से जांच सकते हैं। अक्सर होता क्या है कि हम जिस घर में या जिस फ्लैट्स में रह रहे हैं या कोई निर्माण करने जा रहे हैं और हम वास्तु के ऊपर ध्यान नहीं देते हैं तो तरह-तरह की समस्याएं उत्पन्न होती है। तो आज हम जानेंगे कि इक्यासी पद के अकॉर्डिंग किस प्रकार से किन-किन प्रमुख चीज़ों को हमें देखनी चाहिए। यह एक प्लान है, ये जो मैं आपके सामने रखा हूँ ये एक प्लान है। सबसे पहले क्या करना है, आपका घर हो, प्लान हो, फ्लैट हो, बंगलो हो, जो भी हो, उसका केंद्र महत्वपूर्ण है। यदि आप केंद्र को सही तरीके से चूज कर लेते हैं, केंद्र निकालने के लिए कॉर्नर से कॉर्नर और कॉर्नर से कॉर्नर मिलाकर केंद्र निकाला जाता है। परंतु उसमें ध्यान क्या देना है, यदि कट हो, जैसा कि इस घर में देख पा रहे हैं कि ये दिशा में कट है, यहाँ कट है, यहाँ कट है, इन सब कट को ध्यान रखते हुए हमें केंद्र को तय करना चाहिए। यदि केंद्र गलत हो गया तो पूरा वास्तु गलत हो जाएगा। अब केंद्र है, यदि कट है तो हमें ये देखना है, तो यहाँ पर हमने इसे एक्सटेंड किया, यहाँ से एक्सटेंड किया, इसे माना, उसके अनुसार मेजरमेंट किया। हमें ये देखना होगा कि ये कट है या फिर एक्सटेंड, दोनों में से एक चीज़ें हो सकती है, या तो ये वाला रूम एक्सटेंड है या कट है। इसको देखते हुए, इस पर विचार करने के बाद हम केंद्र तय करते हैं। जब केंद्र निकाल लिया तो अब हम चीज़ों को एडजस्ट करेंगे कि केंद्र में ब्रह्म स्थान कितना है। विशेषकर आप जब कोई घर चेक करते हैं या फिर अपना घर हो या आप जहां रह रहे हैं, तो ब्रह्म स्थान कितना होगा। ब्रह्म स्थान इक्यासी पद के अनुसार नौ पद में ब्रह्मा जी का निवास है, ब्रह्मा जी धारण करते हैं नौ पद को, तो नौ पद का एरिया हमने इस पर निकाल दिया। ये जो आप देख रहे हैं रेड से जो मैंने मार्किंग कर रखी है, ये नौ पद अर्थात इतना एरिया जो है इस घर का, ये ब्रह्म, ब्रह्मा जी के पास है या फिर ये केंद्र के पास है, हम इस प्रकार से मानेंगे। अब है कि हम इसे देख लिए तो अब हम इसकी दिशाओं को एग्जैक्ट लेंगे कि दिशाएं कहाँ हैं। दिशाओं को सही मेजरमेंट करें। जब इसमें मेजरमेंट किया गया तो ये देख लें कि आपको ये दिख रहा है पूर्व दिशा यहाँ है, पश्चिम यहाँ है, उत्तर यहाँ है और दक्षिण यहाँ है, अर्थात दिशाओं में करीब करीब बारह डिग्री का रोटेशन है इसमें।
जब 12 डिग्री का रोटेशन है तो हम चीज़ों को उसी अनुसार से सेट करते हैं। अब जब रोटेशन हो गया तो ब्रह्म स्थान में भी रोटेशन होगा। पहले क्या था कि हमने घर के सापेक्ष ब्रह्म स्थान लिया था, वो रेड वाला मार्किंग आ रहा था, लेकिन जब दिशा के सापेक्ष हमने सही लिया तो अब ये ब्लू मार्किंग जो आप देख पा रहे हैं, ये ब्लू मार्किंग ये अब ब्रह्म स्थान है। अर्थात इस स्थान पर किसी भी तरह के अनवांटेड चीज़ों को हम नहीं कर सकते। तो चलिए इसके हम शुरुआत करते हैं मुख्य द्वार से समझने का। मुख्य द्वार जैसे कि ये नॉर्थ है तो इनका मेन गेट कहाँ आ रहा है? मेन गेट इनके पास यहाँ बना हुआ है और ये आ रहा है एन थ्री, अर्थात ये सोम के पद में आ रहा है। उसके बाद भल्लाट का पद है तो ये सोम के पद में आ रहा है, तो इनका मुख्य द्वार सही स्थान पर है। तो ये मुख्य द्वार हमने देख लिया। अब जैसे ही अंदर प्रवेश करते हैं ये लिविंग एरिया में आ जाते हैं। लिविंग एरिया इनका नॉर्थ ईस्ट में, ये देखिए मैंने नॉर्थ ईस्ट सबको बांट रखा है, ये हमने वास्तु चक्र के अनुसार ही बांटा है, परंतु केवल वास्तु चक्र लगा देने से हम वास्तु को कंफर्म नहीं कर सकते। बहुत सारी चीज़ों को देखना पड़ता है, हम उसी के संदर्भ में आज बात करेंगे। तो नॉर्थ ईस्ट में लिविंग एरिया है, डाइनिंग का क्षेत्र है, बालकोनी है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मान के चलें कि ये लिविंग एरिया इनका अच्छा पोजीशन पे। तो चलिए एक गेट और इनका ये बैठक, दो चीज़ें जो है बैठक, ये ये दो स्थान इनका बहुत अच्छा है। इनका साउथ साउथ ईस्ट में पड़ रहा है, ये देख लीजिए, पावर एंड कॉन्फिडेंस का जोन है ये, ये देखिए, और शायद और दक्षिण में भी पड़ रहा है। ये रिलैक्सेशन का जोन है, आपके आराम का जोन है, निश्चिंतता का जोन है। ये दोनों जगह में बेडरूम मास्टर पड़ रहा है, तो बहुत ही अच्छा। दिन भर के थकान के बाद यदि आप ऐसे जोन में विश्राम करते हैं जो निश्चिंतता का जगह है, तो आपकी ऊर्जाएं रीगेन हो जाती है। तो ये जोन में इनका बेडरूम पड़ रहा है साउथ और साउथ ईस्ट, बहुत ही अच्छा। साउथ ईस्ट और ईस्ट साउथ ईस्ट में एक बेडरूम पड़ रहा है, ये भी अच्छे स्थान पर है। हाँ, इस क्षेत्र में हमें बेड लगाने पर विशेष सावधानी देनी चाहिए, ये मंथन का जोन है। अब इस रूम में देख रहे हैं कि एक टॉयलेट इनका यहाँ बना हुआ है। जब मेजरमेंट किया तो पाया कि यह टॉयलेट इनका लगभग लगभग सही जगह पर है। ये साउथ साउथ वेस्ट में आ रहा है और ये लो एनर्जी क्षेत्र में आ रहा है। हमने इसमें रेड से मार्किंग की, ये लो एनर्जी क्षेत्र में आ रहा है, तो टॉयलेट इनका बिल्कुल सही है दक्षिण दिशा में। तो यह भी ओके है, तो ये भी मैंने इस पर टिक मार दिया कि यह भी इनका सही है। नेक्स्ट देखें तो इनका ये बेडरूम भी बिल्कुल सही पे आ रहा है, साउथ वेस्ट में आ रहा है, वेस्ट साउथ वेस्ट में आ रहा है, बहुत ही अच्छे जगह पर आ रहा है। तो देखिए यहाँ से जब हमने शुरुआत किया तो सभी चीज़ें अभी तक बहुत पॉजिटिव है इसमें। ये जिनका भी घर है, जिन्होंने भी ये प्लान दिया है, उनके लिए ये बहुत ही अच्छा, देखिए सारी चीज़ें इनमें पॉजिटिव है, ये भी अच्छा है। अब पश्चिमी दिशा में जैसे आते हैं हम तो देखते हैं कि साउथ वेस्ट में भी थोड़ा कट है, हम इसकी भी बात करेंगे, कट है तो इसे हमें मेकअप करना होगा। अब है कि वेस्ट में आते हैं, यहाँ भी कट है, ये स्थान इतना खाली है। और यहाँ पश्चिम में जैसे आते हैं, इनका दो टॉयलेट बना हुआ है। ये घर वाले सज्जन ने कहा कि गुरुजी हमने तो देखा कि हमारा सब कुछ अच्छा है, एक बार आप कंफर्म कर दें, हमारा सभी टॉयलेट अच्छा है। तो बिल्कुल ये टॉयलेट सही जगह पर है, ये टॉयलेट भी कहा उन्होंने सही जगह पर है, वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में आ रहा है। परंतु जब हमने देखा तो पता चला कि ये ब्रह्म स्थान में ही आ रहा है। ये ब्रह्म स्थान के एरिया जो ब्लू से हमने लिया, ये दिशा के सापेक्ष थोड़ा सा टिल्ट है दिशा, तो ये ब्रह्म स्थान में आ रहा है। इनका एक टॉयलेट यहाँ बना है, दूसरा टॉयलेट यहाँ बना है, एक इस रूम से अटैच्ड है, दूसरा कॉमन है। अब दोनों टॉयलेट बाथरूम जो है इनका ब्रह्म स्थान में ही आ रहा है, जो बिल्कुल ही उचित नहीं है। तो एक है कि आप कहेंगे कि ब्रह्म स्थान से बाहर आ रहा है, परंतु ब्रह्म स्थान के बाद जो होता है, जब इक्यासी पद वास्तु की बात करते हैं तो पश्चिम दिशा में मित्र नामक देवता के पास तीन पद है। जैसे ब्रह्मा जी के पास ये नौ पद है, ये मित्र नामक देवता के पास तीन पद है। जब हम इसे मेजरमेंट करते हैं तो ये जो आप डॉट डॉट से देख पा रहे हैं, ये जो आपको डॉट डॉट से दिखेगा, ये देख लीजिए, ये जो आपको दिख रहा है ये क्षेत्र है मित्र नामक देवता का, और इनके पास तीन पद है, तीन पद ये धारण किए हुए हैं और दोनों टॉयलेट इसी तीन पद में आ रहा है। मित्र नामक देवता, आखिर ये ऊर्जा कैसी है ये भी देखनी पड़ेगी। टॉयलेट जहां आ रहा है उसकी ऊर्जा कैसी है। मित्र आपको जीवन में सहयोग देने वाले के रूप में देखा जाता है, लाइफ में सपोर्ट करने वाले की संख्या, जो लोग आपके हित चाहते हैं, आपके हितैषी हैं, आपके लाभ चाहते हैं, उनके विषय में ये जोन बताता है। यदि इस क्षेत्र में गलत एक्टिविटी हो जाएगी, टॉयलेट बन गया, अर्थात डिस्पोजल एक्टिविटी क्रिएट हो गया। जब डिस्पोजल एक्टिविटी यहाँ क्रिएट हो गया तो ऐसे में क्या होगा कि आपके लाइफ में जो सहयोग देने वाले के लोगों की संख्या थी वो आपसे दूर होते चले जाएंगे। आपके मित्र, आपके परिवार के लोग, आपके अपने लोग आपको सहयोग देना बंद कर देंगे या आपसे दूर होते चले जाएंगे। आपको सही ढंग से जो लाइफ में हर जगह आपको एक अच्छे सपोर्ट की आवश्यकता होती है वो कहीं ना कहीं कमी पड़ जाएगी यदि इस क्षेत्र में टॉयलेट हो गया। अब उनका कहना था कि हमने तो बहुत अच्छे जगह पे दिया है, वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में मेरा दोनों टॉयलेट आ रहा है, ये तो गलत हो गया। जब हम वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में टॉयलेट की बात करते हैं तो इसमें दो पद हैं, जिसमें से एक सोस है, ये एक और एक असुर। ये असुर नामक देवता का स्थान है, ये सोस नामक देवता का स्थान है। इन दोनों में हमें टॉयलेट बना सकते हैं। असुर के पास दो पद है। असुर के पास जो दो पद हैं वो पद देखिए, जब रोटेशन देख रहे हैं तो हम इनके उनका जो पद का स्थान है वो पद का स्थान यहाँ ही रह जाता है। ये देख लीजिए, ये पद का स्थान उनका यहाँ तक आता है, यहाँ तक, और टॉयलेट यहाँ ना होके यहाँ है, तो असुर के पास भी ये टॉयलेट का पोजीशन नहीं पहुँच रहा है, तो ये यहाँ आना चाहिए था, या फिर आपको सोस नामक देवता के पास पहुँचना था तो इस टॉयलेट का पोजीशन यहाँ आना चाहिए था, यह भी नहीं आ रहा है। लेकिन जब हम केवल चक्र की बात करते हैं तो हमें ऐसा लगेगा कि मेरा टॉयलेट तो दोनों सही है, परंतु हमें पद के अनुसार जब देखते हैं तो ये हो गए ब्रह्मा जी के पद, उसके बाद मित्र नामक देवता के तीन पद, उसके बाद दो पद आते हैं असुर और सोस। इन्हीं दोनों स्थान पर टॉयलेट होना चाहिए था, तब ये सही है। ऐसे कंडीशन में ये दोनों टॉयलेट गलत हो गए, यहाँ वास्तु के परिणाम अच्छे नहीं मिलेंगे। ऐसे कंडीशन में क्या करना है, तो इनको सलाह दी गई कि आपके पास यदि भूमि है आपके घर के बाहर, तो अपने दोनों टॉयलेट को यहाँ सामने शिफ्ट करें और इसमें एक अच्छे से शेप भी बना लें सिमेट्रिक, और यहाँ पर यहाँ पर दोनों टॉयलेट को शिफ्ट करें और इस स्थान को खाली कर दें। ये सबसे अच्छा उपाय है। अब हम जब यहाँ से आगे बढ़ते हैं तो देखिए इनका किचन है, ये किचन है, ये एन फोर में पड़ रहा है, एन थ्री में पड़ रहा है, एन फाइव में पड़ रहा है। ये किचन है। अब है कि नॉर्थ में किचन नहीं बनाया जाता, परंतु हम इसके उपाय कर सकते हैं। हमें ये भी देखना है कि हम जो उपाय कर रहे हैं रसोई के, वो कहाँ पड़ रहा है। तो इस क्षेत्र में, उत्तरी क्षेत्र में भूधर नामक देवता के पास तीन पद हैं। ये देख लीजिए, ये तीन पद भूधर नामक देवता के पास हैं। अब मित्र और भूधर के बीच में राज यक्षमा नामक एक देवता है, इनके पास एक पद है। टोटल कितने हैं पूरे घर में? इक्यासी पद हैं, परंतु देवताओं की संख्या केवल 45 है और इन 45 में 12 राक्षस भी हैं। तो उसी के अनुसार हम चीज़ों को देखते हैं। तो जो गड़बड़ियां जहां पकड़ी गई उनको हमने देखा कि यहाँ पर कौन से देवता का स्थान आ रहा है। तो रसोई भूधर में आ रहा है। भूधर कौन होता है? लाइफ में जो आपको अपॉर्चुनिटी मिलते हैं, लाइफ में जो आपको नए मौके मिलते हैं, ये भूधर देता है। आगे बढ़ने के मौके, आगे बढ़ने की अपॉर्चुनिटी, नए मौके, चाहे बिजनेस में हो या आपकी नौकरी में, तो ये मूल रूप से आपके गेन के क्षेत्र को दिखलाता है। ये सारे मौके जीवन में आगे बढ़ने के, धन कमाने के, संपत्ति बनाने की, ये आपको भूधर देता है। और भूधर नामक देवता के पास तीन पद हैं और यदि इस पद में किसी भी तरह का इम्बैलेंस होता है तो क्या होंगे कि आपको लाइफ में मौके ही कम मिलेंगे या नहीं मिलेंगे।
तो यहाँ रसोई आ रही है तो रसोई यहाँ होना उचित नहीं है, रसोई इसके बाहर हो जाए। जैसे सोम और सोम के बाद आता है भल्लाट, उसके बाद मुख्य, इनके पास जो है दो दो पद हैं ये देवता के पास, सोम भल्लाट के पास में। तो इस पद में, इस पद में क्या बिल्कुल रसोई सही नहीं, रसोई यहाँ सही नहीं है, लेकिन इसके रसोई को यदि हम ट्रीटमेंट करते हैं, मान लिया जाए इस रसोई का स्लैब इस तरफ था तो इस स्लैब को हमने हटा दिया, ये स्लैब को, और हमने यहाँ स्लैब एक उत्तरमुखी या पश्चिम मुखी स्लैब का यहाँ निर्माण कर दिया इस रसोई में। तो अब क्या होगा कि इस रसोई के स्लैब का कलर हम ग्रीनिश ले लेंगे, ग्रीन से मिलता जुलता ले लेंगे, तो इसका एक ट्रीटमेंट के रूप में भी प्रयोग होगा और रसोई का कार्य भी हो जाएगा। और आपके ऊपर जो समस्या आ रही थी गलत जगह निर्माण के कारण, उसका भी समाधान हो जाएगा, क्योंकि जब आप ये क्षेत्र खाली कर देते हैं। और इसका यूटिलिटी देखें, इस किचन में ये यूटिलिटी है, इनका वॉशिंग एरिया है, और वॉशिंग एरिया कहाँ पड़ रहा था, राज यक्षमा के पास पड़ रहा था। पद है तो आप जो यूटिलिटी वाले सारी चीज़ें, जो वॉशिंग क्या है किचन में, रसोई में जूठे बर्तन हैं, साफ सुथरे हैं, उनका स्थान आप यूटिलिटी काफ़ी बढ़ा तो वो भी थोड़ा चेंज करके इस स्थान पर आ जाए तो फिर वास्तु की रेमेडीज हो सकती है। तो आज के अंक में हमने देखा कि इक्यासी पद के अनुसार हम चीज़ों को कब और कहाँ देखते हैं, किस प्रकार से देखते हैं। जैसे ये भूधर है, अब दक्षिण दिशा में इसी प्रकार से तीन पद धारण करने वाले विविस्वान नामक देवता यहाँ पर बैठे हुए हैं, तीन पद। इनका टॉयलेट इन तीन पद से बाहर है, इसलिए ये करेक्ट जगह पर है। परंतु इनका टॉयलेट इस क्षेत्र में क्या था, मित्र नामक देवता के पास आ रहा था, इसलिए ये गलत था। तो चीज़ों को इसी प्रकार से देखा जाता है। आप यदि चाहते हैं कि आपके घर का वास्तु जांच हो जाए या सही तरीके से आपका नया निर्माण कराना चाहते हैं वास्तु के अनुसार, तो हमारे कार्यालय से आप संपर्क कर सकते हैं। हमारे यहाँ शुल्क सहित सुविधा उपलब्ध है। आज के अंक में इतना ही, धन्यवाद।